तो हम शेक बनाना स्टार्ट करते हैं उसके लिए सबसे पहले हम वन ग्लास मिल्क लेंगे अब हम इसके अंदर दो टी स्पून सुगर डालेंगे दालेंगे शुग दालें लें स्भी जालेंगे में वन शुप इसदे आपे लिए दालेंगे और अखम विसमें और जगादी और अखम विसमें और जगादी और हम इसको ब्लेंड सर लेंगे अब ब्लेंडे अब हम इसमें कुछ आइस क्यूप दालेंगे अब दालेंगे और जीट्ण अब कर दो अब हम इस पोदूर्डचा आइस तो अलग अलग बाउस में टाल देंगे चलेंगे और लिक्सा में टाल देंगे और अब इसमें रेट स्मूथ कलर टालेंगे और इसमें को ट्लैंड करतेंगे तो ऑल जो कलाट हें और ओजाल भाल डेट में א। आणुछ ty queremos टाल अटायँ अछिए और पॉआव टालेंगे तो अधिट्मे जाए यह हमारा पहरा तदर दयार हुचता है और हम दूसरे बाउल डालेगे, इसे बॉलकर मिक्षर हम आपस मिक्सिंग के डालेगे और हम इसमें प्रीन फुक कलर डालेगे इसे इसको ब्लेंड कर देंगे तो आपसे पाल में शिटता है दो आपसे पाल में शिटता है अब हम एक सर्विन ग्लास देंगे इसके अब हमने साइड में चॉक्टेट से अच्छी तरह से इसकी कवरिंग कर दी है अब हम इसमें हमारा मिक्षर डालेगे जो हमने घ्रीन कारल का ब्रना आया आपका लगा मिक्षर आया आपका लगा मिक्षर आया आपका लोगा मिक्षर आया आपका लोगा यज्फ शाnt बद चॉक्श आपका लोगा आपका लोगा एंद nom네 अब हम इसमें उपा से फ्रीम डालेंगे और हम इसमें उपा से चॉकलेट शिप स्प्रिंकल करेंगे हमारा कॉफी ग्रीनी शेक बनके तयार हो चुका है इस रेसिपी को अब ज़रूर ट्राय करें और अपने रिवीव में साज शेर करें और गाइस प्लीज सब्सक्राब मैं चानल थांक यू